किसानों के साथ अभद्र व्यवहार करना एक महिला अधिकारी को पड़ा है जमकर भारी। मध्य प्रदेश में बीते दिन देर शाम एक video बहुत तेजी से वायरल हुई, जिसमें देवास जिले के सोनकच्छ तहसीलदार अंजलि गुप्ता जो हैं वो किसानों से तेज तेज चिल्ला चिल्लाकर अभद्र भाषा का उपयोग करते हुए बात करते दिखाई पड़ रही हैं। अब ऐसे में प्रतिक्रियाएं आना तो तय रहती हैं। ट्विटर पर वो video बहुत तेजी से वायरल होने लगा, लोग लिखने लग गए और इस पूरे मामले को फिर मध्य प्रदेश के मुखिया डॉक्टर मोहन यादव ने संज्ञान में लिया। संज्ञान में लेने के बाद अंजलि गुप्ता जो हैं उन्हें लाइन अटैच कर दिया गया, उनके उस पद से हटा दिया गया और उसके बाद फिर साफ साफ एक्स अकाउंट पर मोहन यादव ने कुछ कहा है। क्या कहा है मध्य प्रदेश के मुखिया ने, पढ़कर बताता हूं। उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया पर देवास जिले के सोनकच्छ तहसीलदार के viral video, जो viral video हो रहा है उसको उन्होंने संज्ञान में लिया और फिर उन्होंने कहा कि अधिकारी आम लोगों के साथ सभ्य और शालीन भाषा का इस्तेमाल करें। देखिए किस तरीके से साफ-साफ कह रहे हैं, सभ्य और शालीन भाषा का उपयोग करें। और उसके बाद फिर उन्होंने कहा है कि इस तरह की अभद्र भाषा बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। और फिर उन्होंने कहा कि मेरे निर्देश के बाद कलेक्टर द्वारा तहसीलदार को जिला मुख्यालय अटैच कर दिया गया है। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने इतना ही नहीं बल्कि अंतिम में यह भी कहा है कि सुशासन हमारी सरकार का मूल मंत्र है। अब ये देखना होगा कि आखिरकार इस तरीके से ऐसे अभद्र व्यवहार करने वाले अधिकारियों पर गाज लगातार कब तक गिरती रहती है और इन गाजों का असर आने वाले समय में क्या होता है। इससे पहले भी शाजापुर कलेक्टर ने एक ड्राइवर के साथ अभद्र व्यवहार किया था, उसकी video बहुत तेजी से वायरल हुई थी। उसमें उन्होंने ड्राइवर को औकात जैसे शब्द का ड्राइवर के लिए उपयोग किया और उस वक्त भी प्रतिक्रियाओं की बाढ़ आ गई थी। सीधे तौर पर इस पूरे मामले को संज्ञान में लेते हुए डॉक्टर मोहन यादव ने उन्हें कलेक्टरी के पद से हटा दिया था। उस वक्त भी उनके इस डिसीजन को लेकर के खूब चर्चा थी। इस डिसीजन पर भी जमकर चर्चा हो रही है, लेकिन देखना ये होगा कि आने वाले समय में अधिकारी ऐसे व्यवहार आगे करते हुए दिखाई पड़ते हैं या नहीं। फिलहाल जो खबर आई वो आप लोगों तक पहुंचाया है। खबरों को सबसे पहले सटीक तरीके से, थोड़ा अलग तरीके से पहुंचाने में कितना सफल हो रहे हैं हम, मैं और कैमरे के उस पार जो अंकित हैं, बताइएगा कमेंट बॉक्स पर। भोपाल से आप सबका विवान और कैमरे के उस पार हमेशा मेरे सहयोगी अंकित।